हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक बहुत बड़ी खुशखबरी आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आ रही है। वैसे स्टूडेंट जो लोग बीएड किए हुए हैं, दोस्तों आप सभी जो है बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे बिहार STET आयोजन को लेकर। दोस्तों आप सभी के लिए ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा जारी कर दिया गया है। दोस्तों आप सभी जो है STET 2019 परीक्षा में आप सभी बैठ सकते हैं। दोस्तों इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो होगी, दोस्तों देख सकते हैं इसका वेबसाइट है W W dot B S E B S T E T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन पे जाके आप लोग जो है आवेदन कर सकते हैं। आवेदन का डेट है 9 सितंबर से लेकर 18 सितंबर 2019 तक जो है आप सभी जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ में परीक्षा शुल्क भी है, आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। वहीं पे कट ऑफ की बात करें तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए 50 प्रतिशत अंक लाने होंगे उत्तीर्ण होने के लिए। वहीं पे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, दिव्यांग के लिए 45 प्रतिशत कट ऑफ निर्धारित किया गया है। वहीं पे दोस्तों इसमें जो भी स्टूडेंट पास करेंगे उनके लिए Vacancy भी दे दी गई है। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं माध्यमिक यानी कि 9 से 10 तक के लिए पच्चीस हज़ार दो सौ सत्तर कुल पद है। वहीं पे टेन प्लस टू के लिए बारह हज़ार पैंसठ कुल पद है। विषयवार रिक्ति जारी कर दी गई है। दोस्तों परीक्षा कार्यक्रम की हम बात करें तो परीक्षा कार्यक्रम दोस्तों देख सकते हैं माध्यमिक विद्यालय के लिए यानी कि कक्षा नाइन और टेन के लिए दोस्तों देख सकते हैं ये जो परीक्षा होगी प्रथम पाली में होगी। माध्यमिक के लिए प्रथम पाली में परीक्षा होगी जिसे पेपर वन कहा जाता है और इसका परीक्षा का समय जो होगा 10 बजे सुबह से लेकर साढ़े बारह बजे तक आप सभी का एग्जाम कंडक्ट होगा। कुल मिलाकर आपको दो घंटे तीस मिनट की समय दी जाएगी माध्यमिक के लिए। वहीं पे उच्च माध्यमिक विद्यालय के लिए दोस्तों देख सकते हैं पाली जो होगी सेकेंड पाली में होगी, यानी कि सेकेंड शिफ्ट में आपका एग्जामिनेशन होगा और इसे पेपर टू कहते हैं। इसकी जो समय होगी दो बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक आपका पेपर होगा और इसके लिए जो समय मिलेगा आपको इसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए दो घंटा तीस मिनट समय आपको मिलेगा। दोस्तों अगर आप लोग अपने चैनल पे नए हैं, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि अपने चैनल पे शिक्षक बहाली प्रक्रिया से जुड़ी हुई STET 2019 से जुड़ी हुई हर एक अपडेट अपने चैनल पे आप लोगों के लिए उपलब्ध कराई जाएगी। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि इस पात्रता परीक्षा में पूछे जाने वाले जो भी प्रश्न होंगे बहुविकल्पीय होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए चार विकल्प आपको दिए जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित होगा। और दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इसमें निगेटिव मार्किंग का प्रावधान नहीं है।